आज का जो हमारा टॉपिक है that is the energetics of bond formation इसमें हमने जो चीज़ देखनी है वो यह है किस तरह से energy के changes आते हैं जब भी दो atom एक दूसरे के करीब आके bond को बनाते हैं तो energy की changes जूनती हैं उन atoms के अंदर क्या क्या आती हैं यह चीज़ हमने देखनी है अगर आपको पिछले chapter की basics याद हो जो चीज़ हमने study की थी हो यह कि जब भी कोई भी atom जोंसा है वो bond बनाएगा तो उसकी वज़ा यह होगी chemical bond की जब cause हमने पड़ी थी तो उसमें से एक वज़ा यह थी कि they want to be stable और stable होने का मतलब है कि they want to come at a place where their energy is low तो वो low energy की तरफ move करने चाहते हैं जितनी low energy होगी किसी भी atom की उतना ज्यादा वो stable consider किया जाएगा और जितनी किसी atom की high energy होगी उतना ही वो atom unstable जो है वो कहलाएगा तो जो modern theory of chemical bonds है that is called that suggest के जब भी atom जोंते हैं वो bonds बनाते हैं तो उनके दरमयान जो उनसा है energy का decrease आता है energy कम होती है तो जब भी unstability या high energy से वो low energy पे जाएगा तो उसको क्या बनाना पड़ेगा उसको एक अदर chemical bond जो है वो बनाना पड़ेगा तो इससे हमें पता क्या चला कि formation of chemical bond में energy क्या होती है energy decreases तो ये एक basic point आपके concept में crystal clear होना चाहिए कि जब भी bond बनेगा तो atom की जो energy होगी वो energy का profile जो होगा वो कम होगा वो ज्यादा नहीं होगा energy decrease होगी हमेशा in the formation of chemical bond जब भी कोई atom bond बनाएगा energy जो है वो कम होगी अब हम देखते हैं कि कौन कौन सी forces जोन सी है एक atom के दरमयान जोन सी है वो exist कर रही होती है इसके लिए हम आज अपनी जो case study करेंगे उसमें हम देखेंगे कि hydrogen का जो molecule होता है उसकी formation hydrogen formation जो है वो हम study करेंगे क्या होता है कि एक hydrogen का atom दूसरे hydrogen के atom के जब करीब आता है तो कौन कौन सी forces जोन सी है वो उन में operate करती है forces that operate between two approaching hydrogen atoms दो hydrogen atoms जो एक दूसरे के करीब आ रहे हैं उनके दरमयान कौन कौन सी forces जोन सी है वो workout कर रही है तो दो तरह की forces होती है number one are the attractive forces and number two are the repulsive forces दो atom जो एक दूसरे के करीब आ रहे हैं वो एक दूसरे के attack भी कर रहे हैं और साथ ही साथ ripple repulsion भी हो रही है they are also repelling each other अब इन forces का उनके energy के profile पे क्या लेना देना होगा उसको हम देखते हैं जब भी दो atom एक दूसरे के close आएंगे when atoms come closer कौन सी force परफॉर्म कर रही है attractive force जब भी attractive force अमल में आएगी atom एक दूसरे के करीब आएंगे और जोंसी उनकी potential energy है वो क्या होगी potential energy decreases जब भी atom एक दूसरे के करीब आएंगे तो उनके दरम्यान मुझूद potential energy जो है वो कम होगी रही जी बात है कि जब वो एक दूसरे से दूर है तो उनको कोई चीज करीब आने से रोक रही है क्योंकि उनके दिरम्यान attractive forces जो उनसी है वो operate कर रही है तो उसका मतलब है उनके अंदर potential energy मुझूद सी तो जब attractive force अमल करेगी एक दूसरे के करीब आएंगे तो potential energy जो है वो क्या होगी एनरजी का profile जो होगा वो decrease हो जाएगा अब दूसरे end पर जूसी force काम कर रही है that is the repulsive force repulsive force क्या करेगी कि atoms को एक दूसरे से दूर रहने पर मजबूर करेगी atom will not come closer atom एक दूसरे से दूर जाएंगे repulsive forces के नतीजे में और repulsive forces के नतीजे में जो potential energy है वो अब बढ़ेगी क्योंकि atoms जो हैं वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं और अब यह सारे का सारा काम these two forces are operating simultaneously this is important मतलब क्या हुआ मतलब यह कि दोनों forces एक ही वक्त में काम कर रही हैं एक force जो है वो potential energy को कम कर रही है और दूसरी force जो है वो potential energy को बढ़ा रही है और हमें पता है कि हमें bond बनाना है हमें basically bond formation चाहिए तो bond तभी बनेगा जब atoms एक दूसरे के करीब आएंगे इसका मतलब क्या है कि bond उस सूरत में बनेगा जब attractive force जो है वो ज्यादा होगी repulsive force की निस्वत इसको आप इस तरीके से समझें कि एक मेरे पास for example एक block है इसको दो side से force लग रही है इस तरफ जो force लग रही है मैं कहता हूँ that is 5 newton और इस तरफ अगर force लग रही है तो that is 20 newton तो यह किस direction में move करेगा यह obviously इस direction में move करेगा और कितनी force से move करेगा 15 newton की क्योंकि 5 newton जो opposite इसके लग रही थी वो यहाँ से 5 newton उसको इसके effect को cancel करेगी तो क्या हुआ दोनो forces एक ही वक्त में लग रही हैं लेकिन एक का magnitude जो है वो ज्यादा है high magnitude और एक का magnitude जो है वो less है तो obviously body उस force के under काम करेगी जिसका magnitude ज्यादा है similarly आपका जो atom है उसके उपर भी जो है दो forces लग रही हैं एक attractive repulsive force है and other one is the attractive force अब वो कहता है कि normally जो चीज हमारे देखने में आती है वो यह है कि attractive force का जो magnitude है that is high as compared to the magnitude of the repulsive force repulsive force का magnitude जो है वो कम होता है और attractive force का magnitude ज्यादा होता है attractive force के magnitude के ज्यादा होने की वज़ा से आपका atom जो है वो attractive force के under move करेगा और आपके जोंसे दो atoms हैं वो एक दूसरे के करीब आएंगे तो बात यह थाबित हुई कि attractive forces जोंसी हैं दो atoms के दरमयान they are greater than the repulsive forces repulsive forces के निस्वत उनके quantity magnitude ज्यादा होता है और इसके result में क्या होता है atoms come closer to each other क्यूंके करीब आना जो है bond बनने की पहली और आखरी शर्त है जब तक दो atom एक दूसरे के नजदीक नहीं आएंगे उनके दरमयान bond का बनना जोंसा है वो possible नहीं होगा तो यह तो general हमने force की तर्तीब देखी के कौन-कौन सी forces अमल कर रही है और उनमेंसे कौन सी dominant है और कौन सी reflexive है अब हम चलते हैं अपने hydrogen atom की formation के energy diagram की तरफ अगर यह आपके पास एक potential energy का graph मैं अगर बनाओं यह इस direction में अगर potential energy बढ़ रही है तो आपके पास जो graph बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा यह आपकी बुक में भी जो है वो मुझूद है इसको अब इस तरह से देखें कि इस तरह अगर potential energy बढ़ रही है तो यहां पर अगर इस case की हम बात करें इस point की हम बात करें तो इस point के उपर potential energy ज्यादा है इसका मतलब क्या है कि आपके पास जोंसे hydrogen के atoms है they are far away from each other जैसे जैसे आप नीचे आते जाएंगे आपके पास hydrogen atom जोंसे हैं वो एक दूसरे के करीब आते जाएंगे और एक जब आप इस point पर आ जाएंगे तो आपके पास जो hydrogen atom है वो एक दूसरे के बहुत ज्यादा करीब आ जाएंगे और यहां पर क्या होगा bond जो है वो बनेगा अभी हमने उपर यही चीज़ देखी थी कि जब item एक दूसरे के करीब आते हैं तो energy क्या होती है कम होती है तो यहां पर energy ज्यादा है तो यह एक दूसरे से दूर है और जैसे जैसे यह करीब आ रहे है energy कम हो रही है और एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां पर यह एक दूसरे के इतने करीब आ जाएंगे कि यह एक दूसरे के साथ आपस में जो है वो bond बना लेंगे और जो distance होगा दो hydrogen atoms के दरम्यान that is characteristic which is 75.4 picometer this is called as the bond distance a bond distance क्या है कि जब तक atom दो hydrogen के 75.4 picometer distance से एक दूसरे के करीब नहीं आ जाते आपके पास bond formation नहीं होगी bond जो है आपके पास वो नहीं बन सकेगा तो this is very important to understand here कि bond distance जो है वो बहुत ज़्यादा जोंसा है वो important है अब अगर इस level के उपर आप potential energy को देखें तो potential energy is 436 point अगर इस point को आप देखें this point तो यहाँ पर जो potential energy की value है that is 436.45 kilo joule पर मॉल इसके साथ negative sign है negative sign means के energy is being evolved energy is evolved इसका क्या मतलब हुआ जाहरी सी बात है कि आपके पास दो एटम जोंसे थे वो दूर दूर थे अब वो एक दूसरे के करीब करीब आ गये है यहाँ पर potential energy जो थी वो high थी और यहाँ पर जो potential energy है वो low है for example अगर यहाँ पर 200 थी और यहाँ पर 50 है तो यह इस जो distance इसने travel किया इसमें जो 150 kilo joule energy का जो difference है वो कहां गया वो energy की शेकल में बाहर निकल आया जिसको हम कहते हैं energy evolved इसी तरह जो के आपके hydrogen atoms जो के दूर दूर थे वो जब एक दूसरे के करीब आए और कितने distance पे करीब आगए जो के भी हमने bond distance पड़ा था which is 75.4 पीको मीटर तो अब इस distance के दुरान इसने करीब आने के दुरान जो potential energy इसमें से निकली है वो value जो है characteristic होगी और वो 436.45 के जो जाउल पर मॉल होती है फूर वन मॉल ओफ हाइडरोजन एटम तो ये energy की value जो है ये characteristic value है इस diagram में के इतने करीब जब आ जाएंगे तो आपके पास जो है वो bond जो है वो formation हो जाएगी अब इसका मतलब क्या है के hydrogen का जब bond बना तो उसने इतनी energy जो है वो release की और एक दूसरे के करीब आके bond बन गया अब अगर मैं कहता हूँ के मेरे पास hydrogen hydrogen का molecule मुझूद है H2 molecule मुझूद है और मुझे इसकी bond को तोड़ना है I want to break this bond तो मुझे इसको energy देनी पड़ेगी I have to give energy और energy कितनी देनी पड़ेगी स्वाल ये पैदा होता है कि how much energy how much energy का answer ये है कि जितनी energy इस bond ने बनते वकत निकाली थी अपने अंदर से उतनी energy इसको दूँगा तो फिर ये hydrogen के atom वापस सेपरेट चले जाएंगे simple सी बात है कि hydrogen के दो atom दूर से जब वो एक दूसरे के करीब आए तो उन्होंने energy दी 436.45 kg पर मॉल अब मुझे इन करीब करीब के atom को दूर करना है उनके तो जाहरी सी बात है जो energy पहले निकली थी अब वो energy मुझे वापस देनी पड़ेगी और वो energy की quantity उतनी ही होगी तो this is called as the bond energy यहाँ पर जो concept of bond energy है वो आपके mind में आजाना चाहिए इस सारी discussion से कि कोई भी bond जो है वो जब बनता है तो एक खास amount of energy जो है वो release करता है और जब bond टूपता है तो वो ही खास amount of energy हमें उसको देनी पड़ती है which is called the bond energy तो यहाँ पर जो चीज हमने इसके अंदर पड़ी कि energy जो है वो कम हो जाती है और bond जो है तब ही formation होगी bond की जब आपके पास एक specific amount of your distance जो important चीज है यहाँ पर वो यह है कि आपके पास bond distance या bond length जिसको हम कहते हैं जब तक वो achieve नहीं होगी bond नहीं बनेगा जब तक दो hydrogen के atom 75.4 पिको मीटर जितना नजदीक नहीं आएंगे उनके दिरमें इतना फासला नहीं दोगा तब तक bond नहीं बनेगा और दूसरी चीज हमने पढ़ी bond energy कि जब भी bond बनेगा तो आपके पास energy release होगी यहाँ से objective type में जो question आ जाता है कि bond formation is a dash process अब bond formation को अगर आपने देखा भी study किया तो इसमें क्या हो रहा था इसमें energy release होती थी तो जिस process में energy release हो उस process को हम कहते है exothermic process तो आपके देन में यह concept clear होना चाहिए कि जब भी bond बनेगा process exothermic होगा energy निकलेगी और जब भी bond को तोड़ना होगा तो process endothermic होगा और हमें उसको energy देना पड़ेगी तो these are the very basic concept जो के इस छोटे से topic में वो जो है वो convert कर रहा है वो कहते है जी sometimes क्या होता है repulsive forces जों सी है normal case में तो हमने पढ़ा था कि attractive forces जो हैं वो ज्यादा होती है लेकिन वो कहता है sometimes repulsive forces are greater than the attractive forces अब क्या होता है कि आपके पास repulsive forces के dominant होने की वज़ा से जो potential energy है system की जो potential energy होती है molecule की वो क्या होती है increase हो जाती है और potential energy increase होने की वज़ा से bond formation जो है वो नहीं हो पाती तो ये आपके देहन में मुझूद रहनी चाहिए बात के bond formation जो है वो नहीं होगी इस case में जब repulsive forces जो है वो dominant होंगी attractive forces से तो उसके नतीजे में आपके पास जितने भी करीब आ जाएं आपके atoms bond formation नहीं हो सकेगी क्योंकि energy का जो profile है जो potential energy system of the profile है वो जो है वो खासा ज्यादा होगा तो energy जब भी bond बनेगा energy कम होगी तो अभी जो चीजें हमने इस topic में study की वो ये थी कि हमने hydrogen atom को देखा हमने हब से पहले देखा कि bond formation के result में क्या होता है energy decrease होती है जब भी दो atom करीब आते हैं potential energy क्या होगी कम होगी और जब bond बनेगा तो bond formation is associated with two factors जो के हमने देखे हैं इस topic में I am summarizing the topic now bond formation के अंदर पहली चीज थी bond length जो के characteristic होती है किसी भी atom की hydrogen के case में 75.4 इसी तरह हर different molecule के लिए different bond length होगी और दूसरी चीज थी bond energy और bond energy भी हर molecule की characteristic है हर molecule के लिए different होगी जब तक दोनों atoms के दिरमयान bond length और bond energy जो release होनी है वो equal quantity और required amount में release नहीं होगे bond formation नहीं होगी तो bond formation के लिए these are the two parameters और थर्ड चीज जो लाज़ चीज हमने देखी वो ये थी कि potential energy of the system जो उनसी है वो increase कर जाएगी if repulsive forces are dominant और जो आखरी important बात थी वो ये थी कि आपके पास जो bond formation का process है that is an exothermic process इसके नतीजे में energy जो है वो release होती है तो these are the basic things about the energetics of the bond formation और यही हमारा आज का topic था आपके पूह लाँ और ये चाज कि आपके लिजाए आपके भाँ तो आपके भाँ प्यूज़ियों और रादू़ में और ये वो हमारा लाँ पूग भंब ये जए पाफं़ दूबका आपके लो बाद ज़राभ से लो अटपशती हैं झाल झाल